Good evening everyone, audio video clear है आप लोगों तक? हाँ जी, गुड इवनिंग। ऑलराइट, हाँ जी, तो हम लोग आपका जून का current affairs डिस्कस कर रहे थे। I think दो क्लासेस हो चुकी हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर थर्टी जून का यहाँ तक हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था, ठीक है। तो आज इसके बियॉन्ड हम लोगों को स्टार्ट करना है। तो आप लोगों में से आ, कई लोगों का फर्स्ट क्लास भी होगा, तो उनको मैं बता दूं, मेरा ये जो current affairs का क्लास है ये आपका कंटिन्यूअस क्लास है, ये आपका रेगुलर चलता आ रहा है पिछले दो सालों से, ठीक है। तो इसमें हम लोगों ने जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन से स्टार्ट किया था, अब अपन पहुंच गए हैं जन जून ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री पर, ठीक है। तो करीब करीब आप देख सकते हो कि one and half year, twenty twenty one पूरा, ट्वेंटी ट्वेंटी टू पूरा, तो टू एंड हाफ ईयर्स का करीब करीब current affairs आपका पूरा हो गया है ना। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप शुरू से जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन से current affairs पढ़ना स्टार्ट करेंगे। आप लोग अब स्टार्ट करिए फरवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री से, क्योंकि अभी जो आप लोगों को apssb एग्जाम्स देने हैं वहां पर सिक्स मंथ्स का मिनिमम current affairs आपको प्रिपेयर करना है। कई बार स्टूडेंट्स का डाउट आता है सर किस मंथ से पढ़ना स्टार्ट करें, तो ये आप इंश्योर कर लीजिए कि इसका कोई लिमिट नहीं है, आप कितना भी पढ़ लें वो कुछ भी पूछ सकता है। अभी इस बार का आप एग्जाम उठा के देखेंगे तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू जनवरी से क्वेश्चन आया है, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी टू जनवरी या फरवरी से क्वेश्चन आया था। तो इतना पहले का पढ़ना is not so much possible. तो बेहतर ये रहता है कि वन मंथ से सिक्स मंथ्स का आप कंप्लीट करें, ठीक है। तो एक टारगेट ले लीजिए कि मिनिमम सिक्स मंथ्स का current affair आपको कंप्लीट करना है, ठीक है, मिनिमम सिक्स मंथ्स। उसके बियॉन्ड आप जितना पढ़ लें वो आपके ऊपर है, लेकिन ये एटलीस्ट आप करके जाएं। अभी उठा के देख लो आप, अभी पिछले एग्जाम में दो question direct June twenty twenty three से पूछे गए हैं, है ना। तो मिनिमम सिक्स मंथ्स का आपको current affairs प्रिपेयर करना है, इस बात का ध्यान रखिए। चलिए जी, तो थर्टी क्वेश्चंस कर लिए थे। एक बार पहले पिछले क्वेश्चन थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, देखें आप लोगों को कितना चीजें याद है, कितना भूल गए। ये कल हम लोगों ने मेघदातु प्रोजेक्ट की बात करी थी, ठीक है। मेघदातु प्रोजेक्ट की बात करी थी, ये किस स्टेट में बन रहा है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मेघदातु पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। मेघदातु प्रोजेक्ट आपका ये कहाँ पर बन रहा है, ये किस स्टेट में है, इसका करेक्ट आंसर दीजिए।
हाँ जी, तो ये हम लोगों ने पढ़ा था, कल ही पढ़ा था। करेक्ट आंसर इसका क्या है? कर्नाटक। ठीक है, थर्टी तक डिस्कस कर लिया था, थर्टी के बियॉन्ड आज स्टार्ट करेंगे। तो ये रहा आज का पहला question, question number thirty one. Which of the following has become the first state to have its own broadband internet service named K-Phone? ठीक है, which of the following has become the first state to have its own broadband internet service named K-Phone? अभी किसी स्टेट ने K-Phone नाम की सर्विस, ब्रॉडबैंड सर्विस स्टार्ट करी। जैसे नेशनल लेवल पे आपने देखा होगा एक सरकारी इंटरनेट सेवा है बी एस एन एल, ठीक है, बाकी अब प्राइवेट में तो बहुत सारे आ गए हैं। उसी तरह से किसी एक स्टेट ने भी इंटरनेट सर्विस स्टार्ट किया है, तो वो कौन सा स्टेट है? चलो, तो के से तो इतना आइडिया लग गया सर, के फोन से इतना आइडिया लग गया, ये के स्टैंड फॉर कर्नाटका और केरला, ठीक है। तो दो ऑप्शंस एलिमिनेट हो गए, यानी अब या तो आंसर कर्नाटका होगा या आंसर केरला होगा, ठीक है। अब देखो, भले ही आपको नहीं पता है, लेकिन एटलीस्ट अब आपने चार में से दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए, यानी कि अब आप कोई भी तुक्का लगाओगे तो उसके सही होने की प्रोबेबिलिटी हो जाएगी फिफ्टी परसेंट, ठीक है। अगर चार में से कोई एक तुक्का लगाते तो सही होने की प्रोबेबिलिटी थी ट्वेंटी फाइव परसेंट, लेकिन आपने दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए, इतना आइडिया लग गया कि या तो कर्नाटका है या केरला है, तो अब दो ऑप्शन में से सही होने की प्रोबेबिलिटी क्या हो गई, फिफ्टी परसेंट, ठीक है। और जब भी आप इस तरह का कोई क्वेश्चन फेस करें जहां पर चार में से दो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएं और दो ऑप्शन आपके पास बचे, है ना, यानी अब आपका, हाँ जी, अभी बीच में थोड़ा सा इंटरनेट सर्विस डिस्टर्ब हो गया था, बट अभी वो रिकनेक्ट हो गया। तो एक बार मेरे को थम्स अप दे दीजिए, अगर अब वापस से आपका कनेक्शन रीस्टोर हो गया है तो थम्स अप दे दीजिए, है ना। और अगर नहीं हुआ है तो एक बार वीडियो को फिर से बंद करके उसको फिर से स्टार्ट करिए। जब भी ऐसा हो जाया करे तो एक बार बंद करके फिर से रीस्टार्ट कर लिया करिए वीडियो को, ठीक है। हाँ, तो इतना आइडिया लग गया कि के फोर केरला या कर्नाटका, तो अब क्वेश्चन के सही होने की प्रोबेबिलिटी जस्ट डबल हो गई हो। और जब भी आपके पास क्वेश्चन को सही करने की प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट हो या उससे ज्यादा हो तो क्वेश्चन को टिक कर देना, तुक्का लगा देना, ठीक है। पचास परसेंट से ऊपर की प्रोबेबिलिटी सही होने की तो आराम से निश्चिंत तुक्का लगाना है ना।
तो कर्नाटका, केरला, इन दोनों में करेक्ट आंसर है केरला। ये Kerala fibre optic network, Kerala fibre optic network नाम का ये प्रोजेक्ट है। इनका पर्पज ये है कि जो बी पी एल परिवार है, बिलो पॉवर्टी लाइन जो फैमिलीज हैं, जो इंटरनेट की व्यवस्था जिनके पास अवेलेबल नहीं है, उन तक इंटरनेट प्रोवाइड करना, ठीक है। जो रूरल एरियाज हैं वहां तक इंटरनेट को लेकर जाना, इंटरनेट को एक्सपेंड करना, क्योंकि आने वाले टाइम में इंटरनेट हमें पूरे ग्लोब से जोड़ता है। ग्लोबलाइजेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है इंटरनेट। अगर हमें ऑनलाइन कोचिंग क्लास करनी है तो हमें इंटरनेट की जरूरत पड़ेगी। हमें कहीं पर अब आज के टाइम में किसी भी इंस्टीट्यूशन में एप्लीकेशन फाइल करनी है तो हमें इंटरनेट की जरूरत पड़ेगी। अगर हमें गवर्नमेंट की स्कीम्स जाननी है तो हमें इंटरनेट की जरूरत पड़ेगी। तो आज के टाइम में अगर आपको पूरी दुनिया से कनेक्ट होना है और पूरी दुनिया से अगर आपको कोई चीज ग्लोबलाइज कर सकती है तो वो है इंटरनेट। तो एक जो लोअर मिडिल क्लास परिवार है या जो बिलो पॉवर्टी लाइन परिवार है, जो लोग इंटरनेट को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, उन तक इंटरनेट को ले जाने के लिए ये ब्रॉडबैंड केबल केरला सरकार बिछा रही है, ठीक है। वैसे तो एक भारत सरकार का भी प्रोजेक्ट चल रहा है भारत नेट, उसका भी पर्पज यही है कि जो ग्रामीण एरिया है, रूरल एरियाज हैं, उनको इंटरनेट की व्यवस्था पूरी कराई जाए, ठीक है। बिल्कुल ये अरुणाचल में भी आगे आएगा। अरुणाचल के लिए आपका जो भारत नेट है वो काम कर रहा है, जिसका पर्पज ये है कि अरुणाचल के जितने भी हिली एरियाज है उनको हम इंटरनेट से कनेक्ट कर पाए, ताकि वो एरियाज भी और ज्यादा डेवलप हो पाए। जैसे अभी अरुणाचल के बॉर्डर एरियाज में आपने न्यूज में देखा होगा फोर जी टावर्स लगाए गए थे, ठीक है, फोर जी टावर्स कई सारे अरुणाचल के एरियाज में। तो इसी तरह से फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क भी बिछाया जाएगा, बिल्कुल, ताकि ऑनलाइन क्लासेस का एक्सेस हर एक घर तक पहुंच सके। और हमारा जो पर्पस था वो भी यही था कि आ, आपका अरुणाचल में क्या हो रहा है कि जो itanagar है और naharlagun है, दो ही जगह कोचिंग सेंटर स्टैब्लिश होते हैं, बहुत ज्यादा हुआ तो पासीघाट में हो गया। तो जो ये बड़े बड़े शहर के रहने वाले लोग हैं या जो यहाँ पर रहना अफोर्ड कर सकते हैं, सिर्फ कोचिंग की व्यवस्था उनको मिल रही है। जो बिल्कुल आपका बॉर्डर एरियाज में, रूरल एरियाज में जो लो, लोग हैं वो ये कोचिंग फैसिलिटी से महरूम रह जाते हैं। तो इस चीज को, ये गैप को खत्म करने के लिए हमने अपना ऑनलाइन सिस्टम अरुणाचल में डेवलप किया है, ठीक है। ये भी इसी का एक हिस्सा है। चलो, तो अब राइट टू इंटरनेट से रिलेटेड कुछ बात कर लेते हैं। तो अभी रिसेंटली एक जजमेंट आई थी Fahim Shirin Fahima Shirin versus state of Kerala. उसमें बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली थी केरला हाई कोर्ट ने। उन्होंने कहा था राइट टू इंटरनेट जो है वो हमारा फंडामेंटल राइट है अंडर आर्टिकल इक्कीस, ठीक है, forming a part of right to privacy और राइट टू प्रिवेसी आर्टिकल इक्कीस का हिस्सा है। तो right to x internet access, ठीक है, ये किसका पार्ट है, आर्टिकल इक्कीस के अंदर आता है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा।
राइट टू इंटरनेट एक्सेस किसका पार्ट है? आर्टिकल इक्कीस का पार्ट है, यानी ये भी एक फंडामेंटल राइट है, ठीक है, यानी ये भी एक फंडामेंटल राइट है, इसको ध्यान रखिएगा। अब ये कुछ इस तरह के क्वेश्चन कंसेप्चुअल क्वेश्चंस होते हैं, apssb में पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी कम होती है, लेकिन हाँ appsc के लिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ये थोड़ा सा कंसेप्चुअल क्वेश्चन, ठीक है। और आपका जो current affairs है ये हम इस तरह से चलाते हैं कि आपका appsc और apssb दोनों तरह के एग्जाम्स को ध्यान में रख के यहाँ पर आपका कंटेंट डेवलप किया जाता है, ठीक है। तो राइट टू इंटरनेट एक्सेस आपका फंडामेंटल राइट है अंडर आर्टिकल इक्कीस, तो इसको ध्यान रखिएगा। Moving to the next question, question number thirty-two. Recently, the destruction of the Nova Kakhovka Dam in Ukraine has led to extensive flooding. It is built over which of the following rivers? Recently, the destruction of the Nova Kakhovka Dam in Ukraine has led to extensive flooding. It is built over which of the following rivers? Danube River, Dniester River, Desna River, Dnieper River. बताइए। हाँ जी, अब अपना अरुणाचल का भी धीरे धीरे जो बॉर्डर एरियाज के स्टूडेंट्स है या जो रिमोट एरियाज के स्टूडेंट्स है वो भी कनेक्ट हो रहा है। हाँ, तो ये डैम डैम जो था अभी न्यूज में था, क्योंकि यूक्रेन का ये जो डैम है अभी ये डैमेज कर दिया गया, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा फ्लडिंग देखने को मिली है इसके सराउंडिंग एरियाज में। तो जो यूक्रेन और रशिया एक दूसरे को अक्यूज कर रहे हैं, रशिया कह रहा है ये यूक्रेन का काम है और यूक्रेन कह रहा है ये रशिया का काम है, ठीक है। वो तो चलो लड़ाई चलती रहेगी, आ, लेकिन इसका अगर मैं करेक्ट आंसर बताऊं तो ये अपने काम की क्या है, रिवर। ये किस रिवर पे बना है? ये जो डैम डैम है ये नाइपर रिवर पे बना है, नाइपर कह लो या नाइपर रिवर पे, ये नाइपर कह लो, ये इस रिवर पे बना हुआ है। ये रिवर आपकी कहाँ से आती है? ये इधर आप देख सकते हो, ये रिवर आपकी रशिया से आती है, ठीक है। रशिया से फिर बेलारूस होते हुए ये आपका इस रिवर के किनारे वहां की जो राजधानी कीव है यूक्रेन की, वो भी लोकेटेड है, ठीक है। यहाँ से होते हुए ये रिवर किस में मिल जाती है जाके, ब्लैक सी में, ठीक है। फाइनली ये रिवर किधर चली जाती है, ब्लैक सी में।
ठीक है। और ये देख सकते हो ये क्रीमिया वाला पोर्शन है, ये यूक्रेन का क्रीमिया वाला पोर्शन है जिसको किसने एनेक्स कर रखा है, आपका रशिया ने, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा, ये ओरिजिनेट आपका वल्दाई हिल्स रशिया से होती है, फाइनली जाके किसमें मिलती है, ब्लैक सी में मिलती है। और तीन कंट्रीज को ये पास करती है, रशिया, बेलारूस एंड यूक्रेन। चलो जी, तो that was about all about the Dnieper river. Question number thirty three पे आते हैं। Recently which of the following countries has unveiled the hypersonic missile Fateh? जो हाइपरसोनिक मिसाइल फतेह है वो किसने अनवील की है? Saudi Arabia, U A E, Iran, Afghanistan, बताइए। हाँ जी सर, इसका करेक्ट आंसर बताइए। ओके, ये जो आपका हाइपरसोनिक मिसाइल फतेह है ये आपका किसने लॉन्च किया है? हाँ बिल्कुल सर, ये करेक्ट आंसर is Iran, है ना। करेक्ट आंसर is, ये कहाँ की मिसाइल है? ईरान की मिसाइल है। तो ये एक हाइपरसोनिक मिसाइल है। तो सवाल आता है सर हाइपरसोनिक मिसाइल किसे कहते हैं? तो जाहिर सी बात है सोनिक वर्ड साउंड से रिलेटेड है, तो इस मिसाइल का भी साउंड से कुछ रिलेटेड होगा देना देना। तो ये वो मिसाइल है हाइपरसोनिक मिसाइल उसको कहते हैं जो at least five times the speed of the sound, उससे तेज चले, ठीक है, वो कहलाती है आपका हाइपरसोनिक, ठीक है। यानी मैक फाइव, इसकी स्पीड कितनी होनी चाहिए? मिनिमम स्पीड होनी चाहिए आपका मैक फाइव, इससे ज्यादा की स्पीड है अगर उस मिसाइल की तो उसे क्या कहते हैं हम लोग, हाइपरसोनिक मिसाइल, ठीक है। अब ईरान से रिलेटेड कुछ बातें आप देख लो। पहले भी ईरान के बारे में जिक्र आया था तो हम लोगों ने ईरान का डिस्कशन किया था। ईरान की कैपिटल है तेहरान, ठीक है। उसके साथ साथ ईरान में दो इम्पोर्टेंट आपको डेजर्ट देखने को मिलते हैं, ठीक है। ईरान में दो इम्पोर्टेंट डेजर्ट देखने को मिलते हैं, इधर साइड आपका दश्ते काविर और एक दश्ते लूत, ठीक है। तो ये दो डेजर्ट्स पूछ लेता है ये कहाँ पर लोकेटेड है, दश्ते काविर दश्ते लूत, ये दो डेजर्ट्स आपका ईरान में लोकेटेड है। ईरान की लोकेशन अपने आप में बहुत दिलचस्प है, यहाँ से काफी क्वेश्चन बनाने को आए तो बना सकता है, ठीक है। ये क्वेश्चन बन भी चुका है, दश्ते काविर पूछा था, ये एस आई के एग्जाम में पूछा था कि दश्ते काविर जो आपका डेजर्ट है वो किस कंट्री में लोकेटेड है, ठीक है। इसके अलावा एक माउंटेन है अल्बुर्ज माउंटेन्स, ठीक है, कैस्पियन सी से बॉर्डर करता है ईरान, ठीक है। उसके अलावा ये सऊदी अरेबिया और ईरान, अरब अरब वर्ल्ड में ये दो बड़ी कंट्रीज हैं एरिया वाइज, और इनके बीच में एक वाटर बॉडी फ्लो करती है पर्शियन गल्फ, ठीक है। तो पर्शियन गल्फ इनको सेपरेट करता है सऊदी अरेबिया और ईरान को, ठीक है। फिर यहाँ से जब ये पर्शियन गल्फ का पानी बाहर निकलता है तो किधर तक जाता है, ये गल्फ ऑफ ओमान होते हुए अरेबियन सी में जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर एक नैरो पैसेज ऑफ वाटर है जिसको हम लोग कहते हैं स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज। तो ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज ये आपका यू ए ई और इधर ओमान और इधर आपका ईरान, इन तीनों के लिए बहुत ही क्रूशियल जगह है। तो ये आपका स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज कनेक्ट करता है पर्शियन गल्फ को और गल्फ ऑफ ओमान को, ठीक है। तो ये कुछ मैप से लोकेशन मैंने समझाने की कोशिश की है आपको रिगार्डिंग ईरान, ठीक है। I hope यहाँ तक चीजें आपको समझ आ रही होंगी, ठीक है। हाँ जी सर, कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर है कि नहीं है, यस और नो? तो बस current affair रिगार्डिंग बस इतना ध्यान रखना, फत्ता मिसाइल ईरान की है। अब बट ईरान की बात आई तो ईरान से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो मैंने आपको यहाँ पर डिस्कस कर लिया, ठीक है। Moving to the next question, question number thirty four. Recently the permanent building of the prehistoric five thousand year old, ठीक है, प्रीहिस्टोरिक किस एज को कहते हैं? ऐसा टाइम जब लोग लिख जब लोग लिख नहीं पाते थे, ठीक है, जबकि पेंटिंग्स वगैरह से हम उनके बारे में पता करते हैं। ऐसा टाइम जब वहां के लोगों का रिटन एविडेंस नहीं मिलता है, ठीक है, सिर्फ उनके आर्किटेक्चर और उनके पेंटिंग्स वगैरह से हम उनके बारे में स्टडी करते हैं, उस एरा को कहते हैं प्री हिस्टोरिक एरा, ठीक है। तो five thousand year old Dhalpur Shiva Mandir has been inaugurated in which of the following states or union territories? Assam, Jammu and Kashmir, Ladakh या फिर उत्तराखंड। Recently, the permanent building of the prehistoric five thousand year old Dhalpur Shiva Mandir has been inaugurated in which of the following states या फिर U Ts? Assam, Jammu Kashmir, Ladakh, Uttarakhand.
तो ये जो मंदिर है आपका कहाँ पे अभी दोबारा से आ, इस पर काम चालू हुआ है, रीस्टोर करा गया है, ठीक है, by freeing it from the encroachment, तो that is in Assam, ठीक है। तो ये न्यूज आपकी Assam की थी। Assam मतलब आपका northeast current affairs के हिसाब से इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए यहाँ पर इसको कवर करा गया है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, question number thirty five. Recently who amongst the following has become the first Indian football player to score in European final in the Croatia Women's Cup? ठीक है, अभी क्रोएशिया विमेंस कप हुआ था, उसमें who became the first Indian football player to score in a European final, बताइए। अंजू तमांग, मनीषा कल्याण, ज्योति चौहान या फिर मनीषा पन्नू। हाँ जी, इसका करेक्ट आंसर है ज्योति चौहान, ठीक है। तो अभी जो क्रोएशिया विमेंस फाइनल कप था उसमें फाइनल में स्कोर करने वाली जो पहली भारतीय प्लेयर हैं वो है आपका ज्योति चौहान, ठीक है। तो ये नाम ध्यान रखिएगा, कभी कभी पूछ सकता है आपको, स्पोर्ट्स से रिलेट करके पूछ सकता है कि ये पर्सनालिटी किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी बनने की पॉसिबिलिटी बहुत हाई होती है। Question number thirty six, recently who among the following is the first Indian to be selected for UNESCO's Michel Batisse award? UNESCO का एक अवार्ड होता है मिशेल बैतिसे अवार्ड, उसके लिए कौन से इंडियन को सिलेक्ट किया गया है? देखो जो बायोस्फीयर रिजर्व्स होते हैं उसको रेगुलेट करता है यूनेस्को, ठीक है। यूनेस्को हम लोग जानते हैं हेरिटेज साइट्स के लिए जानते हैं, क्योंकि कि यूनेस्को किसको मेंटेन करता है, हेरिटेज साइट्स को मेंटेन करता है, ठीक है। और साथ ही साथ यूनेस्को कल्चर को भी आ, मेन मतलब रिकॉग्नाइज करता है अलग अलग एरियाज के, ठीक है। एक कल्चरल लिस्ट प्रिपेयर करता है, हेरिटेज साइट की लिस्ट प्रिपेयर करता है, लेकिन उसके साथ साथ यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व में भी काम करता है, ठीक है। यूनेस्को का एक प्रोग्राम चलता है man and biosphere reserve programme, ठीक है। Man and biosphere reserve programme ये यूनेस्को चलाता है, जिसमें वो पूरा एक गाइडलाइंस जारी करता है कि आपको क्या क्या करना चाहिए एक बायोस्फीयर रिजर्व क्रिएट करने के लिए, ठीक है।
तो उसी के रिगार्डिंग ये क्वेश्चन है, उसी बायोस्फीयर के रिगार्डिंग ये अवार्ड दिया गया है, यूनेस्को मिशेल बेतिसे अवार्ड। तो ये किसको दिया गया है? ये दिया गया है जगदीश एस बाकन जी को, ठीक है। He has been awarded the biennial Michael Betty, Michel Batisse Award for Biosphere Reserve Management for introducing green job and microcredit to stimulate community-led efforts to conserve biodiversity in the Gulf of Mannar Biosphere Reserve in India. देखो India में अगर आप देखोगे तमिलनाडु बॉर्डर पर, तमिलनाडु साइड में एक आपको नेशनल पार्क भी है जो कि बायोस्फीयर रिजर्व है, Gulf of Mannar biosphere reserve, ठीक है। तो वहां पर कंजर्वेशन के लिए काफी काम किया है जगदीश एस बाकन जी ने, ठीक है। तो इस वजह से जगदीश एस बाकन को ये अवार्ड यूनेस्को की तरफ से दिया गया है, ठीक है। तो ये तो बात होगी जगदीश एस बाकन की। अब इसमें दो तीन चीजें ध्यान रखना। पहला तो ये Gulf of Mannar national park या कह लो बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ पर है, तो गल्फ ऑफ मन्नार से हमेशा रिलेट करना तमिलनाडु, ठीक है। ये कहाँ पर है? तमिलनाडु, पहली चीज ये ध्यान रखना। दूसरा सवाल जो आपको और ध्यान रखना है वो ये है कि यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। हाँ जी, दूसरा सवाल आपको ये ध्यान रखना है यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। बहुत अच्छी बात है, itanagar. हाँ, तुक्के ऐसे लगाने चाहिए जो ऑप्शन में भी ना मिले। हम्म और डिकोजा जी तो सरकार में सरकार भी खेल रहे हैं कि जहाँ एफिल टावर है सर वहीं। मान लो एग्जामिनर को नहीं पता एफिल टावर कहाँ पे, तो और जनपन ने तो कहा सर अपन वही ऑल टाइम तुक्का वाला जो बेस्ट तुक्का पॉसिबल होता है, कहीं नहीं समझ में आ रहा है हेडक्वार्टर तो कहाँ लगा दो, जेनेवा। बहुत बढ़िया। तो हाँ, वैसे नहीं पता है तो जेनेवा बिल्कुल सटीक तुक्का है, लेकिन अगर पता है तो पता होना चाहिए करेक्ट आंसर is Paris, ठीक है। कैपिटल किसकी है ये? फ्रांस की, ठीक है। तो यूनेस्को का हेडक्वार्टर ध्यान रखना पेरिस में। चलो, ये थोड़ा सा स्पेशल है, मतलब है ये अलग से, क्योंकि पेरिस में बहुत ज़्यादा आपको कुछ हेडक्वार्टर्स वगैरह पढ़ने को नहीं मिलेंगे, है ना, तो ये अलग से पढ़ने को मिल जाता है इसको, तो अलग से ध्यान रख लेना।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ sir, question number thirty seven. Recently the sixth edition of the exercise Ikatha twenty twenty-three has commenced between India and which of the following countries? हाँ जी, ये भी मिलिट्री एक्सरसाइज का क्वेश्चन है। मेरी इससे बहुत उम्मीदें हैं, अभी तक मिलिट्री एक्सरसाइज पे क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, लेकिन ये एक पोटेंशियल टॉपिक है, कभी भी पूछा जा सकता है। तो भले ये कितना आपसे एग्जाम में नहीं पूछा जाए, लेकिन इसको इग्नोर मत करना, कभी भी पूछा जा सकता है, ठीक है। कभी एक एक्सरसाइज इकाथा ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री कराई गई थी between India and which of the following countries. हाँ, तो ये जो इकाथा थी ये इंडिया और किस कंट्री के बीच हुई थी सर? ये ये हुई थी आपकी इंडिया और मालदीव्स की। बहुत बढ़िया। मालदीव्स की कैपिटल बता सकते हैं? ये पूछी गई थी, अभी ये फायरमैन का एग्जाम हुआ था, उसमें मालदीव्स की कैपिटल पूछी गई थी। ये सब जो आप देख रहे हो अटोल, अटोल क्या होता है? ग्रुप ऑफ आइलैंड्स, ठीक है, एक चेन होती है, आइलैंड्स की एक चेन होती है, उसे क्या कहते हैं? अटोल कहते हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट अटोल से मिलके बना है आपका मालदीव्स, ठीक है। जैसे अरी अटोल, माले अटोल, माले तो इसकी कैपिटल हो गई, तो ये पूरे किस अटोल में आता है? ये माले अटोल में आता है, ठीक है। मलाकू अटोल, कोल्हू मदुलू अटोल, और एक नीचे है आपका अद्दू अटोल, ठीक है। तो मालदीव्स आपका इक्वेटर से भी पास होता है, ठीक है। मालदीव्स ध्यान रखना, एशिया की तीन कंट्रीज है, मालदीव्स, इंडोनेशिया, किरीबाती, ये तीन कंट्रीज इक्वेटर से पास करती हैं। तो देखो ये पूरा, ये यहाँ से यहाँ तक ये सब मालदीव्स मालदीव्स है, तो यहाँ से आपका इक्वेटर वाली लाइन क्रॉस करती है, ठीक है। तो बेसिकली ये लैकडीव सी में अगर आप जाओगे तो ऊपर साइड एक अटोल होता है, उसका नाम है हुवादू अटोल और अद्दू अटोल, ठीक है। वैसे इतना डिटेल में नहीं आएगा, लेकिन फिर भी अगर देखना हो तो देख सकते हो। आ, अब इमेज में है तो आंखें तो बंद कर नहीं लेंगे। तो ये इक्वेटर में मालदीव्स के दो अटोल्स को डिवाइड करता है, एक हुवादू और एक अद्दू, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा रिगार्डिंग मालदीव्स। चलो जी, काफी कुछ देख लिया मालदीव्स के रिगार्डिंग। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number thirty eight. Recently, India was ranked third in the twenty twenty-three Asian Under twenty Athletics Championship. It was held in which of the following countries? South Korea, China, Japan, U A E. बताइए, recently India was ranked third in the twenty twenty-three Asian Under twenty Athletics Championship. तो ये किस कंट्री में अभी हुआ था? साउथ कोरिया, जापान, U A E या चाइना?
हाँ आ, तो ये अभी जो अंडर ट्वेंटी एथलेटिक्स चैंपियनशिप हुआ था, ये हुआ था सर आपका साउथ कोरिया में। कई लोगों की आंखें चमक गई होंगी कोरिया का नाम सुन के। तो कोरिया देख लो सर कहाँ पर है ना, कोरिया कोरिया सुना होगा, देखा नहीं होगा, देख लो सर आज कोरिया घूम के आते हैं। तो आपका इधर से India जाओगे, इधर ये चाइना वाला हिस्सा है, चाइना में ये जो पूरा इलाका है, ठीक है, ये वाला जो इलाका है पूरा, इसे कहते हैं चाइना सी। ये ईस्ट चाइना सी, नीचे होता है साउथ चाइना सी, ठीक है। फिर इसके ऊपर आओगे तो ये आपका ये जापान है, ये हिस्सा जापान है। ये आइलैंड्स है different different, Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu, ठीक है, ये आइलैंड हैं जापान के। तो जापान, और ये वाला हिस्सा है रशिया, ये वाला हिस्सा है चाइना, और ये वाला हिस्सा है, इसको हम लोग कहते हैं कोरियन पेनिनसुला, ठीक है। ये वाला हिस्सा कहलाता है कोरियन पेनिनसुला। इसी के दो हिस्से हैं, एक है नॉर्थ कोरिया, एक है साउथ कोरिया। तो ये रशिया चाइना वाली बेल्ट और जापान, इसके बीच में आता है ईस्ट सी या सी ऑफ जापान भी कहते हैं। फिर ये कोरियन पेनिनसुला और ये चाइना, इनके बीच में आता है येलो सी, ठीक है। और ये जो कोरियन पेनिनसुला, इसके दो हिस्से, ऊपर वाला नॉर्थ कोरिया, नीचे वाला कहलाता है सीओल, और साउथ सॉरी नॉर्थ कोरिया, नीचे वाला साउथ कोरिया, है ना। हम लोग जो कोरिया देखते हैं, फील करते हैं, वो है साउथ कोरिया। नॉर्थ कोरिया की तो ज़्यादा डिटेल्स हमारे पास नहीं आती है, ज़्यादा न्यूज़ में आ, नहीं आ पाता है, ठीक है। हम लोग जो बेसिकली देखते हैं वो है आपका साउथ कोरिया, साउथ कोरिया। तो साउथ कोरिया की कैपिटल क्या है सर? It is Seoul, ठीक है। साउथ कोरिया की कैपिटल ध्यान रखना सियोल। इतना ज़्यादा अरुणाचल में फेमस है कोरिया, हो सकता है आने वाले एग्जाम में वो पूछ ले साउथ कोरिया की कैपिटल बताओ, तो ध्यान रखना। और ये इवेंट जो अंडर ट्वेंटी एथलेटिक चैंपियनशिप था, ये साउथ कोरिया में हुआ था। इसमें India की थर्ड पोजीशन रही थी। हमने बारह मेडल्स जीते थे, बारह में से तीन गोल्ड के थे, तीन सिल्वर के थे, तीन ब्रोंज के थे, ठीक है। सबसे ज्यादा मेडल जापान ने जीते थे, जिस टोटल सत्रह मेडल्स थे, सेवनटीन, और चाइना सेकंड पे था विद फोर्टीन मेडल्स और India थर्ड पे था विद ट्वेल्व मेडल्स, ठीक है। तो हाँ, तो रिगार्डिंग साउथ कोरिया मैंने कोशिश की है कम से कम टाइम में जितना आपको फील करा सकूं करा दिया, ठीक है। चलो तो आगे और भी कंट्रीज सर हमें देखना है, सिर्फ साउथ कोरिया नहीं रहना है। लोकेशन ध्यान रखना, ठीक है, लोकेशन ध्यान रखना। इधर ये रशिया के नीचे जो कोरियन पेनिनसुला है उसमें साउथ कोरिया आता है और कैपिटल है इसकी सियोल। चलो जी आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number thirty nine, recently P M Narendra Modi has launched the Mishti scheme. It is related to which of the following? Mishti scheme हम लोगों ने फरवरी में भी I think पढ़ी थी, क्योंकि इस साल के बजट में इस स्कीम को अनाउंस किया गया है, ठीक है। तो मिष्टी स्कीम आपका फिर से न्यूज में आई है, तो बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो। मिष्टी पहले भी हम लोग पढ़ चुके हैं, ये मिष्टी दही वाला मिष्टी नहीं है, ठीक है। हाँ जी, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? मिष्टी स्कीम किससे रिलेटेड है? बिल्कुल सर, मिष्टी आपका किससे रिलेटेड है? ये आपका मैंग्रोव से रिलेटेड है, ठीक है, ये मैंग्रोव से रिलेटेड है, ठीक है। Correct answer is mangrove. Mishti की फुल फॉर्म क्या है? Mangrove initiative for shoreline habitats and tangible incomes, ठीक है, ये इसकी फुल फॉर्म है, बिल्कुल याद रखने की जरूरत नहीं, बस इतना याद रखना, मिष्टी बोले तो मैंग्रोव्स। अब सर ये मैंग्रोव्स होते क्या? पहला सवाल तो यही आता है कि सर ये मैंग्रोव्स मतलब क्या? मैंग्रोव्स एक तरह के फॉरेस्ट होते हैं, मतलब एक तरह का पेड़ होता है ये। इसकी खास बात ये होती है कि इसकी जो रूट्स होती हैं वो जमीन से ऊपर होती है, ठीक है, इसकी जो रूट्स होती हैं वो जमीन से ऊपर होती हैं, जमीन के अंदर नहीं होती हैं। और क्लाइमेट के पॉइंट ऑफ व्यू से, नेचर के पॉइंट ऑफ व्यू से इनका रोल बहुत बड़ा है। जैसे ये जनरली कहाँ पाए जाते हैं? कोस्टल एरियाज में पाए जाते हैं, ठीक है। और मैंग्रोव जनरली आप देखोगे कोस्टल एरियाज में पाए जाते हैं। इनका नेचुरल सिग्निफिकेंस बहुत ज्यादा है, ठीक है। कई सारे बर्ड्स होते हैं जो मैंग्रोव पे आते हैं, जैसे विंटर के टाइम पे वो मैंग्रोव पे डिपेंडेंट हो जाते हैं। और मैंग्रोव्स में आपका जो भी प्रोडक्शन वगैरह होता है वो तो आपको हेल्प करता ही है। साथ ही साथ मैंग्रोव्स की एक खास बात यह है कि कभी भी मान लो सुनामी वगैरह आएगी तो उसको कुछ हद तक रोकने में ये काम, सुनामी छोड़ो, मतलब जो टाइड्स वगैरह आती हैं, जो हाई टाइड्स वगैरह कभी कभी आ जाती हैं, तो आसपास के लोकल एरियाज को उन टाइड से प्रोटेक्ट करने का भी ये काम कर देते हैं, ठीक है। तो नेचुरल और सिग्निफिकेंस मशरूम्स की का, वो मैंग्रोव्स की काफी अच्छी होती है, ठीक है। तो इस बार के बजट में ये स्कीम स्कीम भारत सरकार ने इंट्रोड्यूस की है ताकि वो मैंग्रोव्स को प्रोटेक्ट कर सके और मैंग्रोव्स की जो प्रोडक्शन है उन उसको और ज्यादा बढ़ा सके, ठीक है। Building on India success in afforestation, हम जिस तरह से अफॉरेस्टेशन मतलब पेड़ लगा रहे हैं तो उसमें मैंग्रोव्स का भी बढ़ावा देंगे, ठीक है।
तो उसके लिए एक अलायंस भी बनाया गया है दुनिया भर में, मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है, मैक, ध्यान रखना ये किससे रिलेटेड है, आ, ये मैंग्रोव से रिलेटेड है। मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट ये किस मीटिंग में बनाया गया? तभी जो कॉप ट्वेंटी सेवन हुआ था, ठीक है, conference of parties twenty seven, COP twenty seven कहाँ पर हुआ था? यू ए ई में हुआ था, ठीक है, सॉरी ये आपका इजिप्ट में हुआ, ठीक है, ये अभी इजिप्ट में हुआ था। अब की वाला जो कॉप ट्वेंटी एट होगा वो यू ए ई में होगा। तो ये कॉप ट्वेंटी सेवन इजिप्ट में हुआ था, इसमें डिसाइड किया गया था कि एक मैंग्रोव्स के लिए अलायंस बनाएंगे, ठीक है। ये कॉप ट्वेंटी सेवन क्या है ये भी हम लोग कई बार पढ़ चुके हैं, एक बार मैं फिर से रिवाइज करा देता हूँ। देखो नाइनटीन नाइंटी टू में एक रियो अर्थ समिट हुई थी, ठीक है, नाइनटीन नाइंटी टू में एक रियो अर्थ समिट हुई थी जिसमें डिसाइड हुआ था कि क्लाइमेट से लड़ने के लिए बॉडी बनाएंगे और उसका नाम था U N F triple C, United Nation Framework Convention to Combat Climate Change. तो ये बॉडी क्रिएट की गई। अब ये बॉडी क्या करती है, हर साल मीटिंग बुलाती है, तो उस मीटिंग को कहते हैं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी। पहली मीटिंग बुलाई कॉप वन, दूसरी कॉप टू, इस तरह से अभी तक सत्ताईस मीटिंग्स हो चुकी हैं, ठीक है, कॉप सत्ताईस। और इस कॉप सत्ताईस में ये डिसाइड हुआ था, ये कब हुई थी, टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में हुई थी, ठीक है। और इसमें ये डिसाइड हुआ था कि मैंग्रोव्स अलायंस फॉर क्लाइमेट बनाया जाएगा, जो मैंग्रोव्स की प्रोडक्शन पे काम करेगा, मैंग्रोव्स को कंजर्व करने पे काम करेगा, ठीक है। अभी इसको मैं बार बार क्यों रिपीट कर रहा हूँ, क्योंकि U N F triple C की एक मीटिंग हुई थी COP twenty one twenty fifteen में, ठीक है, पेरिस में। उसमें एक पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट साइन हुआ था, पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट, और उसी पे सवाल आपका इस बार पूछा गया था कि पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट कौन से कॉप में साइन हुआ था, ऐसा कुछ सवाल आया था, अभी जस्ट you D C में आया था, ठीक है। तो कॉप ट्वेंटी वन मैंने कई बार पहले भी बताया, बहुत इंपॉर्टेंट है, और इस बार आपका ये यू डी सी में सवाल बन के आ भी गया, ठीक है। तो जब ये आ गया तो कॉप ट्वेंटी सेवन भी आ सकता है। कॉप ट्वेंटी सेवन में मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट बनाया गया था, ठीक है, उसमें India भी एक भागीदारी था, ठीक है। तो इसमें देख सकते हो, this initiative led by the U A E, Indonesia, और इसमें India है, श्रीलंका है, ऑस्ट्रेलिया है, जापान है और स्पेन है, ठीक है। इसमें India भी एक पार्ट है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था, इसमें हम लोगों ने काफी कुछ जाना, मैंग्रोव्स के बारे में जाना है, अलायंस के बारे में जाना, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के बारे में जाना, ठीक है। तो इसमें पर्पज यही होता है कि ज्यादा से ज्यादा जो टॉपिक्स हैं, ज्यादा से ज्यादा जो आपके कंसेप्ट्स हैं, उनको हम यहाँ पर कवर कर सके रिगार्डिंग your preparation, ठीक है। इसलिए current affairs की क्लास में कहता हूँ, अगर आप करते हो तो काफी फायदे में रहोगे, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ आपको current affairs नहीं करा रहे हैं, gk में जो भी वास्टनेस है, एक सवाल आता है सर gk बहुत वास्ट है, तो वो वास्टनेस आपकी यहाँ current affairs की क्लास में खत्म हो जाती है।
आप अगर रेगुलर क्लास कर रहे हो तो बिलीव में आपको कोई भी apssb का पेपर वास्ट तो नहीं लगेगा, यही लगेगा यही सब वही पढ़ी पढ़ाई लिखाई चीज़ें हैं, कुछ भी ऐसा नहीं कि अलग से पूछ लिया गया, ठीक है। क्योंकि जितना भी वो रैंडम पूछ सकते हैं वो सारी रैंडमनेस हम यहाँ पर कवर कर लेते हैं, ठीक है सर। बस इस बस इस क्लास की रिक्वायरमेंट यही है, कंसिस्टेंट रहना है, रेगुलर अटेंड करना, ठीक है। चलिए सर, तो यहाँ तक कोई डाउट है तो बताइए, अगर क्लियर है तो give me a thumbs up, ठीक है। ऑल राइट सर, तो ये थर्टी नाइन क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number forty, which of the following has secured the first rank in the fifth state food safety index twenty twenty-two to twenty twenty-three? हर साल ट्वेंटी नाइनटीन से एक्चुअली स्टार्ट हुआ था, ठीक है। ट्वेंटी नाइनटीन में पहली रिपोर्ट आई, ट्वेंटी ट्वेंटी में सेकंड आई होगी, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में थर्ड आई होगी, इस तरह से अभी फिलहाल फिफ्थ रिपोर्ट आ रही है फूड सेफ्टी इंडेक्स, ठीक है, फिफ्थ रिपोर्ट आ रही है, बिल्कुल पिंकी जी। ऑल राइट, तो अभी जो फिफ्थ रिपोर्ट आ रही है फिफ्थ फूड सेफ्टी इंडेक्स की, तो लार्ज कैटेगरी, लार्ज स्टेट्स की कैटेगरी में फर्स्ट रैंक किस स्टेट को मिली है? देखो इस इंडेक्स का पर्पस क्या है, इस इंडेक्स का पर्पस ये है, ये बताना, ठीक है। इसको निकालता कौन है, इस रिपोर्ट को निकालता कौन है? FSSAI, Food Safety Standards Authority of India. India में फूड स्टैंडर्ड क्या होगा वो फसाई डिसाइड करता है। अगर कोई चीज खाने में बैन करवानी, फसाई करवाएगा। रेस्टोरेंट्स को जो लाइसेंस वगैरह होते हैं, ऑथराइजेशन जो मिलता है वो फसाई करता है। आपने देखा होगा वेजिटेरियन चीज पे ग्रीन मार्क और नॉन वेजिटेरियन चीज पे ब्लैक रेड मार्क, मतलब अभी तो दोनों रेड बन गए, ठीक है। तो ये कौन डिसाइड करता है कि ऐसा होना चाहिए? फसाई करता है, ठीक है। फूड सेफ्टी से रिलेटेड जो भी स्टैंडर्ड्स हैं, जो भी रेगुलेशंस है, वो फसाई बनाता है, Food Safety Standard Authority of India. तो उन्होंने एक नेशनल लेवल पर एक फूड सेफ्टी इंडेक्स निकाली है जिसमें हर स्टेट को कैटेगराइज करा है कि किस स्टेट में जो फूड प्रोड्यूस हो रहा है, किस स्टेट का जो फूड है वो ज्यादा सेफ है, ठीक है, जिसमें मिलावट कम है, जो ज्यादा हेल्दी है। हाँ, तो अगर जब अच्छी बातें होती हैं तो एक तुक्का तो केरला अपना लग ही जाता है। हाँ, तो इसका भी करेक्ट आंसर is Kerala. तो बड़े स्टेट्स में जिसने टॉप किया है केरला है, ठीक है। छोटे स्टेट्स में Goa emerge as the leader, ठीक है। उसके अलावा अगर आप यूनियन टेरिटरीज में बात करो तो जम्मू कश्मीर फर्स्ट है, दिल्ली सेकंड है और चंडीगढ़ आपका थर्ड है, ठीक है। तो ये था रिगार्डिंग फूड सेफ्टी इंडेक्स। कौन निकालता है इसको? हर साल फसाई निकालता है, Food Safety Standard Authority of India.
चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number forty one. Recently the Union Ministry of Finance has approved the proposal for additional fund of rupees twelve thousand nine hundred eleven crore for the under construction Polavaram irrigation project in Andhra Pradesh. ठीक है, मतलब कुल मिला के ये सब भूल जाओ, कुल मिला के सवाल ये है कि पोलावरम इरिगेशन प्रोजेक्ट किस स्टेट में बन रहा है। ये नेशनल लेवल का प्रोजेक्ट है, ठीक है, ये सिर्फ आंध्र प्रदेश स्टेट का प्रोजेक्ट नहीं है, ठीक है, नेशनल लेवल का प्रोजेक्ट है, इसलिए हम इसको यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। तो पोलावरम इरिगेशन प्रोजेक्ट जो आंध्र प्रदेश में बन रहा है, तो वो किस नदी पे बन रहा है? कृष्णा नदी, तुंगभद्रा, गोदावरी, कावेरी। जैसे पिछला क्वेश्चन मेघदातु से रिलेटेड था, मेघदातु जो वो हमने आपको बता दिया था कावेरी नदी पे बन रहा है, लेकिन उसका स्टेट पूछ लिया था। यहाँ पर स्टेट बता दिया आंध्र प्रदेश है, रिवर पूछ ली, पोलावरम प्रोजेक्ट किस रिवर पे बन रहा है। हाँ जी सर लगाइए, तुक्का लगाइए, कोई है जिसका अभी तक खाता नहीं खुला है? हाँ, तो ये प्रोजेक्ट आपका आंध्र प्रदेश से निकल रहा है। देखो कावेरी तो वैसे ही नहीं हो सकता, ये कर्नाटका तमिलनाडु में जाती है कावेरी नदी है ना, तो इसका तो इधर आंध्र प्रदेश में काम नहीं है, तो ये ऑप्शन तो वैसे ही हटा सकते हो। बचा कृष्णा, तुंगभद्रा, गोदावरी, तो करेक्ट आंसर is Godavari. ठीक है, तो पोलावरम प्रोजेक्ट किस रिवर पे लोकेटेड है? ये गोदावरी प्रोजेक्ट रिवर रिवर पे बन रहा है। ठीक है, the project has been accorded national project status by the Union Government of India, इसीलिए यूनियन गवर्नमेंट इसके लिए पैसा दे रही है। अभी देखो गोदावरी मैंने कई बार बताया, इसको दक्षिण गंगा कहते हैं, ठीक है, दक्षिण गंगा यानी गंगा ऑफ the south, यानी पेनिनसुलर India की सबसे लार्जेस्ट रिवर। और इस बार पूछ भी लिया था यू डी सी में, largest and longest river of peninsular India कौन सी है? बिल्कुल सर गोदावरी है। ठीक है, तो क्वेश्चन वही सब घूम फिर के आते हैं, बस आपको कंसिस्टेंटली उनको पढ़ते रहना होता है। ठीक है, क्वेश्चन आपका ऐसा नहीं कि बहुत बिल्कुल चांद या मार्स पे जाके बनाते हो, क्वेश्चन यहीं से घूम फिर के आते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, question number forty two. Which Indian origin academic जो आ, हाँ एक इंडियन एकेडमिक ओरिजिन है Joyeeta Gupta has won the Spinoza Prize twenty twenty three. Spinoza Prize is the highest scientific recognition given by which of the following country? ठीक है, सवाल ये है स्पिनोजा प्राइज किस कंट्री का है? ये एक साइंटिफिक रिकॉग्निशन है, ठीक है, साइंस की फील्ड में ये अवार्ड दिया जाता है, जो मिला है इंडियन ओरिजिन की जोईता गुप्ता को। तो बस सवाल इतना है, ये जो प्राइज है कौन सी कंट्री का हाईएस्ट साइंटिफिक रिकॉग्निशन अवार्ड है? ये एक डच अवार्ड है, ठीक है, मतलब ये डच का नोबेल प्राइज है, ये डच नोबेल प्राइज भी इसको कहते हैं, ठीक है, डच नोबेल प्राइज भी इसको कहते हैं क्योंकि ये नेदरलैंड का हाईएस्ट रिकॉग्निशन साइंटिफिक प्राइज है, ठीक है, हाईएस्ट रिकॉग्निशन साइंटिफिक प्राइज है for her scientific work promoting a fair and sustainable world, ठीक है सर। ऑलराइट, नेक्स्ट क्वेश्चन। अभी एक आइलैंड न्यूज में था, Fraser Island, the world's largest sand island, ठीक है, ये भी अपने आप में एक फैक्ट है, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट सैंड आइलैंड, उसका नाम बदल के कगारी कर दिया गया। It is in which of the following countries? K'gari कुछ कुछ कंगारू से रिलेटेड नहीं लग रहा आप लोगों को? हाँ, लगाइए सर तुक्का। Fraser Island, world's largest sand island, has been named K'gari. It is in which of the following countries? बिल्कुल sir, correct answer is Australia. मैंने कहा ना थोड़ा कंगारू से रिलेटेड नहीं लग रहा है, हाँ, तो उससे ये बस थोड़ा याद रहे आपको, इसलिए मैं ये सब बातें आपसे कर रहा हूँ, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा सर? इसका करेक्ट आंसर है आपका ऑस्ट्रेलिया। तो ये आप देख सकते हो, ये ऑस्ट्रेलिया का जो बिल्कुल ईस्टर्न साइड है वहां पर ये आपका आइलैंड है, ठीक है, ये आइलैंड है इधर साइड, फ्रेजर आइलैंड, यहाँ पर आपको मिलेगा। एक तस्मानिया आइलैंड भी सदर्न ऑस्ट्रेलिया में है। अच्छा, ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल बराए करम ध्यान रखना सिडनी नहीं होती, कैनबेरा होती है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबेरा। सिडनी मत लिख के आ जाना आप लोग, ठीक है। ऑलराइट, चलो ट्रैवल ब्लॉग्स भी काम आ जाते हैं, बिल्कुल। gk की यही तो खास बात है, ज़रूरी नहीं किताबें पढ़ो तो ही आप सीखोगे, एक्स्ट्रा चीज़ों में भी कुछ ना कुछ सीखने को मिल ही जाता है। ऑलराइट सर, चलिए यहाँ तक कोई डाउट है तो बताइए, यहाँ तक की चीज़ें क्लियर है तो please give me a thumbs up, ठीक है। हाँ, तो आज इतना ही रखेंगे, ठीक है। इसके आगे के questions we will discuss in the next class, ठीक है। इसके आगे की कहानी हम लोग अगली क्लास में कंटिन्यू करेंगे। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, अपने कलीग्स के साथ शेयर कर दीजिए, है ना, और कंटिन्यूअस रहिए, कंसिस्टेंट रहिए। मेन चीज़ ज़रूरी होता है, क्योंकि देखो ऐसा नहीं है कि आपसे मैं ये कह रहा हूँ साल दो साल तीन साल पढ़ो, कुछ महीने आपको अच्छे से तैयारी करनी है, ठीक है, तो वो जम के कर लो वो तैयारी, वो कुछ मंथ्स कंसिस्टेंटली लगातार, ठीक है सर। चलिए फिर मिलते हैं अगली क्लास में। Till then good bye, have a nice day.